जय हिंद दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी, क्योंकि मैं आज इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि असम राइफल टेक्निकल ट्रेड्समैन की 2024 की नई भर्ती के बारे में। आखिर इस भर्ती में कौन-कौन बच्चे फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे, इस भर्ती के लिए अप्लाई कब से होगा और एज क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, क्योंकि असम राइफल की तरफ से एक नई भर्ती का घोषणा की गई है। सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम आप सभी को डिटेल से बताने वाला हूँ। चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन ऑल पर जरूर प्रेस कर लें परमानेंट इसी तरह हमेशा अपडेट पाने के लिए। अगर आपका भी सपना है असम राइफल में टेक्निकल या ट्रेड्समैन के पदों पर जाकर देश की सेवा करने का, तो आप सभी को जानकारी के लिए बता दूं कि इस भर्ती का सिलेक्शन प्रोसेस जो है कुछ इस प्रकार से होने वाला है। सबसे पहले आप सभी का फिजिकल टेस्ट होता है, उसके बाद फिजिकल इफिशिएंसी टेस्ट होता है। अगर हम बात करें, सबसे पहले आप सभी की रनिंग होगी, फिर आप सभी का हाइट चेस्ट वेट होगा, उसके बाद आप सभी का ट्रेड टेस्ट या फिर स्किल टेस्ट। अगर आप सभी क्लर्क के लिए फॉर्म को अप्लाई करते हैं तो आप सभी का स्किल टेस्ट होगा। अगर आप ट्रेड्समैन की पोस्टों के लिए फॉर्म को अप्लाई करते हैं, जैसे कुक हो गया, बार्बर हो गया, कॉबलर हो गया, अगर आप सभी इन ट्रेडों के लिए फॉर्म को अप्लाई करते हैं तो आप सभी का ट्रेड टेस्ट होगा। उसके बाद आप सभी का रिटर्न एग्जाम होगा, फिर आप सभी का यहाँ पे डीएमई और आरएमई कंडक्ट करवाया जाएगा, यानी मेडिकल और री मेडिकल आप सभी का उसके बाद कंडक्ट करवाया जाएगा। चलिए हम बात कर लेते हैं कि आखिर आप सभी का फिजिकल में क्या क्या होगा। ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं। देखिए, अगर आप सभी की हाइट यहाँ पे 170 सेंटीमीटर है तो आप सभी इस भर्ती के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यह मेल कैंडिडेट की हाइट है। अगर हम चेस्ट की बात करें तो अगर आप सबका नॉर्मल चेस्ट यहाँ पे बिना फुलाए 80 सेंटीमीटर है और फुलाने के बाद 85 सेंटीमीटर आप सभी का चेस्ट हो रहा है तो आप सभी इस भर्ती के लिए अप्लाई करके और फिजिकल टेस्ट को क्वालिफाई कर सकते हैं। अगर आप सभी यहाँ पर कुमाई, गोरखा, डोगरा, मराठा एंड कैंडिडेट से बिलोंग करते हैं या फिर नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम से, तो मेल की हाइट यहाँ पे 165 सेंटीमीटर मांगी जाती है और नॉर्मल चेस्ट यहाँ पे 78 सेंटीमीटर होना चाहिए और फुलाने के बाद यहाँ पे 5 सेंटीमीटर आप सभी का चेस्ट यहाँ पे फूलना चाहिए, जिससे यहाँ पे 83 सेंटीमीटर चेस्ट आप सभी का हो जाए। उसके बाद अगर हम बात करें, आप सभी किसी भी स्टेट से हैं और आप सभी एसटी से बिलोंग करते हैं तो आपकी यहाँ पे मेल की जो हाइट है वो है 162.5 सेंटीमीटर और चेस्ट यहाँ पे नॉर्मल 76 होना चाहिए। फुलाने के बाद 5 सेंटीमीटर चेस्ट आप सभी का फूलना चाहिए, जिससे यहाँ पे 81 सेंटीमीटर आप सभी का चेस्ट जो है वो आसानी से हो जाए। ये सारी चीज़ें आप सबको यहाँ पे देखने को मिल रही होंगी। बाकी ट्रेड वाइज यहाँ पर भी हाइट मापी जाती है। ये हो गया आप सभी का ट्रेडमैन की हाइट। अब हम बात कर लेते हैं कलर को लेकर। कलर में अगर आप सबकी हाइट यहाँ पे 165 सेंटीमीटर है तो आप सभी यहाँ पर कलर में भी फिजिकल टेस्ट क्वालिफाई कर लेंगे। जैसे आप सभी का यहाँ पे हाइट चेस्ट वेट हो जाएगा, उसके बाद आप सभी की यहाँ पे रनिंग हो, सॉरी दोस्तों, उसके बाद आप सभी का यहाँ पे रनिंग होगा। अगर हम रनिंग की बात कर लेते हैं तो ऊपर चलते हैं, रनिंग के बारे में भी आपको यहाँ पे जानकारी प्रोवाइड कराते हैं। अगर आप सभी मेल हैं तो आपकी रनिंग यहाँ पे 5 किलोमीटर होगी, जो कि आपको 24 मिनट के अंदर क्वालिफाई करना होगा।
अगर आप फीमेल हैं तो आपकी रनिंग यहाँ पे 1600 मीटर होगी, जो कि 8 मिनट 30 सेकंड के अंदर क्वालिफाई करना होगा। अगर आप सभी लद्दाख रीजन से बिलोंग करते हैं तो आप सबकी रनिंग यहाँ पे 1600 मीटर होगी और आपको 7 मिनट के अंदर क्वालिफाई करना होगा। अगर आप लद्दाख रीजन से फीमेल हैं तो आपकी हाइट, आपकी रनिंग जो है यहाँ पर 800 मीटर करवाई जाएगी, जो कि 5 मिनट के अंदर क्वालिफाई करना होगा। ये सारी चीज़ें आपके फिजिकल में होने वाला है। जैसे ही आप सभी यहाँ पर फिजिकल टेस्ट क्वालिफाई कर लेंगे, फिर आप सभी का ट्रेड टेस्ट होगा। आप सभी जिस भी ट्रेड के लिए फॉर्म को लगाए रहेंगे, चाहे कुक से लगाए रहेंगे, चाहे बार्बर से लगाए रहेंगे, चाहे कॉबलर से लगाए रहेंगे, चाहे स्वीपर से लगाए रहेंगे, जिस भी ट्रेड से आप सभी फॉर्म फिलअप किए रहेंगे, आप सभी का उससे ही रिलेटेड आप सभी का ट्रेड टेस्ट होगा और कुछ सवालें आप सभी से पूछी जाएंगी, जिसका आप सभी वहाँ पे सही सही आंसर देकर आप ट्रेड टेस्ट को भी क्वालिफाई कर जाएंगे। फिर आप सभी का यहाँ पर रिटर्न एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा। रिटर्न एग्जाम की बात करें तो सबसे पहले आप सभी से इंग्लिश आएगा आपके पेपर में, जो कि 25 क्वेश्चन रहेगा 25 नंबर का। उसके बाद रीजनिंग एबिलिटी आने वाला है, जो कि 25 क्वेश्चन रहेगा 25 नंबर का। फिर आप सभी का मैथ आने वाला है, जो कि 25 क्वेश्चन रहेगा 25 नंबर का। फिर आप सभी का जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन आने वाले हैं 25 और रहेगा 25 नंबर का। टोटल अगर बात करें तो 100 क्वेश्चन आप सभी से पूछा जाएगा और 2 घंटे का आप सभी को समय मिलेगा, यानी 120 मिनट का आप सभी को एग्जाम में समय दिया जाएगा। ये सारी चीज़ें आपके साथ यहाँ पर होने वाली है। और जैसे ही आप सभी यहाँ पर रिटर्न एग्जाम देने जाओगे तो आप सभी का एग्जाम में निगेटिव मार्किंग भी रखा गया है, जो कि 0.25 का निगेटिव मार्किंग आप सभी को देखने को मिल रहा होगा। आप सभी को बता दें कि अगर आप सभी 4 क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपका सही वाला एक नंबर यहाँ पर काट लिया जाएगा। ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं लिखा भी गया है 25 क्वेश्चन, मतलब कि 0.25 का निगेटिव मार्किंग भी आप सभी को देखने को मिलेगा। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है आप सभी के लिए टोटल आप सभी से 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये सारी चीज़ें आपके साथ यहाँ पर होने वाली है। अगर हम बात करें तो आप सभी से एग्जाम में 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो कि 100 नंबर का रहने वाला है। और आप सभी को बता दें यहाँ पर कि the maximum marks यहाँ पे बताया गया है कि 100 नंबर का पेपर रहने वाला है। उसके बाद नो निगेटिव मार्किंग, ट्रेडमैन के लिए कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। अगर आप सभी यहाँ पर जीडी में फॉर्म को अप्लाई करते हैं तो वहाँ पर 0.25 का आप सभी को निगेटिव मार्किंग देखने को मिलेगा। और अगर आप सभी यहाँ पर ट्रेडमैन के लिए फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं तो किसी भी प्रकार का निगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। उसके बाद the minimum marks cell 35%, अगर आप सभी को मिनिमम पास मार्किंग यहाँ पे बताया गया है जनरल वालों के लिए, जो कि 35% है। और अगर आप सभी ईडब्ल्यूएस से फॉर्म को अप्लाई करते हैं तो 33% यहाँ पर पास मार्किंग बताया गया है। और बाकी ओबीसी एससी एसटी का भी 33% ही पास मार्किंग यहाँ पे बताया गया है। ये आपका सिलेबस यहाँ पे रहने वाला है। अब जैसे ही आप सभी इसको क्वालिफाई कर लेते हैं, आप सभी को बता दें मेरे दोस्त, जैसे ही आप सभी इसको क्वालिफाई कर लेते हैं फिर आप सभी का मेडिकल होगा। मेडिकल क्वालिफाई करने के बाद आप सभी का डायरेक्ट यहाँ पे फाइनल कट ऑफ आएगी। और फाइनल कट ऑफ आप सभी जो रिटर्न एग्जाम में नंबर पाए रहेंगे उसी के बेसिस पर ही आप सबकी फाइनल कट ऑफ भी जारी की जाएगी और उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे आप सबको सिलेक्शन दे दिया जाएगा। अगर हम बात करें तो असम राइफल की यहाँ पे काफ़ी सारी जॉब निकल के आती हैं। अगर हम बात करें असम राइफल टेक्निकल की जॉब आती है, असम राइफल कलर की जॉब आती है, असम राइफल ट्रेडमैन की जॉब आती है, और साथ ही बात करें असम राइफल में कुछ आश्रितों के लिए भर्ती आती है, जो कि जिनके फैमिली में कुछ लोग असम राइफल में रह चुके हों उनके लिए भी भर्ती आती है, ठीक है। ये सारी अब खिलाड़ियों की भी भर्ती असम राइफल में आती है। अगर हम बात करें ज़्यादातर बच्चे यहाँ पर इंतजार करते हैं वो यहाँ पर टेक्निकल और ट्रेड्समैन के भर्ती का इंतजार करते हैं, जो कि 2023 में एक सौ इकसठ पदों पर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया था, उसका प्रोसेस जो है अभी चल रहा है। लेकिन अगर हम बात करें कि ये नई भर्ती 2024 में देखने को कब मिलेगी, तो आप सभी को जानकारी के लिए बता दूं ये भर्ती जो है मार्च में आप सभी को देखने को मिलने वाली है। अगर हम बात करें तो मार्च के फर्स्ट वीक से आप सभी यहाँ पर फॉर्म को आवेदन कर सकेंगे और उसके बाद आप सभी का जो एग्जाम होगा, आपकी जो रैली होगी वो आप सभी की नॉर्थ ईस्ट में ही कंडक्ट करवाई जाएगी। मतलब आप सभी पूरे ऑल ओवर इंडिया में, पूरे भारत से किसी भी राज्य से हैं, चाहे मेल हैं चाहे फीमेल हैं, तो आप सभी इस भर्ती के लिए फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और फिलअप करने के बाद आप सभी की जो भर्ती होगी वो नॉर्थ ईस्ट में कंडक्ट करवाई जाएगी, नॉर्थ ईस्ट में, ठीक है। जैसे मान लेते हैं यहाँ पर आप सभी का मेघालय हो गया, दीमापुर हो गया, और उसी साइड में आप सबकी भर्ती यहाँ पे पूरी तरीके से कंडक्ट करवाई जाएगी और बहुत ही फास्ट इसका प्रोसेस चलता है। जल्द ही आप सबको यहाँ पे सिलेक्शन भी दे दिया जाता है। मार्च 2024 में जैसे इसकी भर्ती आती है, करीब यहाँ पे जुलाई तक आप सभी को यहाँ पर पूरी भर्ती कंप्लीट करवा के आप सबको ज्वाइनिंग भी दे सकते हैं असम राइफल में। तो इस प्रकार से आप सभी अगर इसकी तैयारी कर रहे हैं तो खास करके आप सभी यहाँ पे अपने रिटर्न एग्जाम की जरूर फोकस करिएगा। रिटर्न एग्जाम के बेसिस पर ही आपका लास्ट में सिलेक्शन होगा, लेकिन सबसे पहले आपकी रनिंग होगी, तो इसलिए आप सभी रनिंग की भी तैयारी यहाँ पे करते रहिए। भर्ती आप सभी को मार्च तक देखने को मिल सकता है, यानी मार्च दो हज़ार चौबीस तक आप सभी इसमें अप्लाई कर सकेंगे। और जैसे ही इसका ऑनलाइन अप्लाई शुरू होगा, जैसे इसका फुल नोटिफिकेशन जारी होगा, तो मैं आप सबके लिए एक वीडियो बनाकर जानकारी जरूर दूंगा। तो इसलिए आप सभी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। नीचे आप सबको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे तो उससे काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो चलिए मेरे दोस्त, आज की वीडियो हमारी यही तक थी। आपको मैंने सारी सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बता दिया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप सब भी ये सब सुनने के बाद भी अगर आप सभी यहाँ पर असम राइफल तैयारी करना चाहते हैं तो फटाफट आप सभी यहाँ पर अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि सिलेक्शन आप सबके हाथ में है। तो चलिए मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में सीधे फुल नोटिफिकेशन साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।